आज हम लोग देख रहे हैं अपना विज़न का टेस्ट थर्ड हम लगा रहे थे, उसमें हमने सिक्सटी क्वेश्चन करे थे, अब आगे के देखते हैं। देखिए क्वेश्चन सिक्सटी वन, वायु को पूर्णतः संतृप्त कहा जाता है जब ए निरपेक्ष आर्द्रता हंड्रेड ग्राम प्रति घन मीटर होती है, बी सापेक्ष आर्द्रता सौ प्रतिशत होती है, सी वाष्प संघनित होकर बादलों में परिवर्तित हो जाती है, डी वर्षा आरंभ होती है। तो आपको जो भी इसका आंसर लग रहा है बताइए, ठीक है, फिर मैं इसका आपको आंसर देती हूँ। तो इसका हमारा आंसर है बी सिक्सटी वन का। देखिए वायु में उपस्थित जलवाष्प की वास्तविक मात्रा को निरपेक्ष आर्द्रता कहा जाता है। देखिए जो वायु होती है ना, हवा, उसमें जो जल जो वाष्प के रूप में होता है, जलवाष्प बोलते हैं उसको, उसकी जो वास्तविक मात्रा होती है उसको निरपेक्ष आर्द्रता कहते हैं। इसे ग्राम प्रति घन मीटर में व्यक्त करते हैं, ठीक है, इसे दिखाते हैं ग्राम प्रति घन मीटर में कितनी है। किंतु मौसम के अध्ययन की दृष्टि से सापेक्ष आर्द्रता अधिक महत्वपूर्ण होती है। लेकिन अगर हमें अगर मौसम का अध्ययन करना है तो उसमें हम सापेक्ष आर्द्रता को देखते हैं। ये जलवाष्प की वास्तविक मात्रा और किसी दिए गए तापमान पर वायु द्वारा धारित कुल जलवाष्प की मात्रा के बीच का अनुपात ही सापेक्ष आर्द्रता को प्रतिशत के रूप में व्यक्त किया जाता है। देखिए इसमें देखते हैं कि जलवाष्प की वास्तविक मात्रा क्या है तथा मतलब कोई टेम्परेचर जो भी है दिए गए टेम्परेचर पर वायु की द्वारा धारित कुल जलवाष्प की मात्रा, मतलब वायु ने कितनी जलवाष्प ले रखी है ऐसे मान लीजिए, उसके बीच का अनुपात, वास्तविक मात्रा और उस पर वायु द्वारा धारित जो कुल जलवाष्प है उसके बीच के अनुपात को सापेक्ष आर्द्रता कहते हैं, ठीक है। इसको प्रतिशत के रूप में हम व्यक्त करते हैं। गर्म वायु ठंडी वायु की तुलना में अधिक जलवाष्प ग्रहण कर सकती है। देखिए जब आप देखेंगे गर्मी होती है और बारिश होती है तो बहुत ज़्यादा ह्यूमिडिटी हो जाती है, तो जो गर्म वायु होती है वो ठंडी वायु की तुलना में अधिक जलवाष्प ग्रहण करती है, इसलिए यदि ये अपनी वहनीय क्षमता केवल आधी मात्रा ही वहन करती है तो सापेक्ष आर्द्रता पचास प्रतिशत होती है। अगर मतलब ये टोटल मान लीजिए कि जो हवा है वो ले सकती है सौ, मतलब पूरी जलवाष्प ले सकती है हंड्रेड परसेंट, लेकिन मान लीजिए वो आधी आधी मात्रा वहन करती है, ठीक है, तो उसको हम कहेंगे कि फिफ्टी परसेंट परसेंट ह्यूमिडिटी है। विषुवतीय क्षेत्रों में प्रातः के समय समानता अस्सी प्रतिशत से अधिक सापेक्ष आर्द्रता होती है। तो इक्वेटर के पास ज़्यादा गर्मी होती है, ज़्यादा बारिश होती है, तो एटी परसेंट से अधिक क्या होती है वहाँ पे सापेक्ष आर्द्रता होती है। इसका अर्थ है कि ये वायु अपनी वहनीय क्षमता के चार बटे पाँच भाग जलवाष्प को धारण किए हुए होती है, ठीक है। तो मतलब अपनी जो उनकी वहनीय क्षमता होती है उसकी चार बटे पाँच भाग जलवाष्प को धारण किए होती है। जब सापेक्ष आर्द्रता सौ प्रतिशत तक पहुँच जाती है तब वायु पूरी तरह से संतृप्त हो जाती है, इसलिए बी सही है। देखिए जब जो हमारी सापेक्ष आर्द्रता है वो हंड्रेड परसेंट हो जाती है, मतलब उसने जितनी भी वो आर्द्रता हवा ले सकती थी उसने पूरी ले ली है, ठीक है, मान लीजिए, तो वायु पूरी तरह से हम कहेंगे संतृप्त हो गई है। वायु के तापमान को उषांग बिंदु पर ले जाया जाता है। अतिरिक्त शीतलन से जलवाष्प संघनित होकर बादलों या वर्षा में परिवर्तित हो जाती है, ठीक है।
जब ज़्यादा ठंड हो, मतलब उसके बाद ठंड होने पे क्या होता है, जो जलवाष्प होती है वो कंडेंस हो जाती है, ठीक है, और वो क्या होता है फिर लिक्विड में बदल जाती है, बादल और वर्षा में वो चेंज हो जाती है। इस प्रकार स्पष्ट है कि जब सापेक्ष आर्द्रता उच्च होती है तो वायु आर्द्र होती है, अगर सापेक्ष आर्द्रता ज़्यादा है तो वायु में ह्यूमिडिटी आर्द्रता ज़्यादा होगी। विषुवतीय क्षेत्रों में जब सापेक्ष आर्द्रता निम्न होती है तब वायु मरुस्थल के समान शुष्क होती है। बादलों के निर्माण और वर्षा आरंभ होने के लिए वायु को हंड्रेड परसेंट सापेक्ष आर्द्रता तक पहुँचना होता है। अगर बादल का निर्माण होना है, बारिश होनी है तो वायु को हंड्रेड परसेंट सापेक्ष आर्द्रता तक पहुँचना होता है, किंतु केवल उसी स्थान पर जहाँ बादल का निर्माण हो रहा हो या जहाँ वर्षा हो रही हो। ठीक है, तो क्वेश्चन सिक्सटी वन का हमारा बी सही है। अब देखते हैं क्वेश्चन सिक्सटी टू, रोगाणुरोधी प्रतिरोध ए एम आर जो एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस के वैश्विक विकास, संचरण और प्रसार में निम्नलिखित में से कौन से योगदान करता है? ए अस्वच्छता, वाहित मल और अपशिष्ट बहिस्राव, दूसरा फार्मास्यूटिकल्स उत्पादन से जनित बहिस्राव एवं अपशिष्ट, सी फसल उत्पादन में रोगाणुरोधी दवाओं और खाद का उपयोग, चौथा पशुगत उत्पादन में निर्मुक्ति बहिस्राव एवं अपशिष्ट। नीचे दिए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। तो ए केवल एक दो, बी केवल दो तीन चार, सी एक चार और डी एक दो तीन चार। तो देखिए इसका बी सही, डी सही है। हाल ही में संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम जो है United Nation Environment Programme UNEP ने एक नई रिपोर्ट में रोगाणुरोधी प्रतिरोध जो होता है कि वैश्विक विकास, संचरण और प्रसार हेतु पांच प्रमुख योगदानकर्ताओं की पहचान की है कि मतलब कौन से कारण है जो क्या करता है ये, ये मतलब रोगाणुरोधी प्रतिरोध बढ़ा रहे हैं। संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण सभा के पांचवें सत्र के इतर यूनिप द्वारा जारी रिपोर्ट में उल्लिखित ए एम आर के प्रमुख स्रोतों में शामिल है अस्वच्छता, वाहित मल और अपशिष्ट बहिस्राव, ठीक है, मतलब जो भी गंदगी फैलती है, फार्मास्यूटिकल उत्पाद से जनित बहिस्राव या अपशिष्ट, ठीक है, जो दवाएं वगैरह इन सब का जो अपशिष्ट होता है, स्वास्थ्य सुविधाओं से निकलने वाले बहिस्राव एवं अपशिष्ट, फसल उत्पादन के रोगाणुरोधी दवाओं खाद का उपयोग, ठीक है, जो फसल में जो रोगाणुरोधी दवाएं यूज़ होती हैं, पशुगत उत्पाद के में निर्मुक्ति बहिस्राव और अपशिष्ट, तो डी सही है। ठीक है, रोगाणुरोधी कारकों से उत्पन्न प्रदूषण पर्यावरणीय माध्यम से सूक्ष्मजीव संगठन को बाधित करता है तथा जैव विविधता और पारिस्थितिकी तंत्र संबंधी कार्यों को प्रभावित करता है। तो ये जो मतलब रोगाणुरोधी कारकों से उत्पन्न जो प्रदूषण होता है, ठीक है, उससे क्या होता है ये बता रहे हैं कि जो सूक्ष्मजीव संगठन होता है वो बाधित होता है, जैव विविधता प्रभावित होती है। इस दशा में जल, मृदा, वायु रोगाणुरोधी प्रतिरोध रोगाणुओं के प्रसार हेतु वाहक के रूप में कार्य करते हैं। ठीक है, तथा मानव, पशु और अन्य पर्यावरणीय जलाशयों को प्रभावित करते हैं। तो देखिए बता देती हूँ कि ए एम आर क्या होता है, एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस। देखिए क्या होता है ना, जब भी कोई सूक्ष्म जीव है जैसे बैक्टीरिया है, वायरस है, ठीक है, अब उससे कोई बीमारी होती है तो उसके उपचार के लिए जैसे एंटीबायोटिक यूज़ कर रहे हैं, एंटी कुछ भी दवा अगर हम यूज़ कर रहे हैं, ठीक है, तो क्या होता है, जब वो जो सूक्ष्मजीव है अगर वो उन दवाओं के प्रति क्या करता है, एक प्रतिरोध विकसित करता है, उन दवाओं का उस पर कोई असर नहीं होता, तो उसे एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस बोलते हैं, ठीक है। तो ये कैसा फैलता है, मान लीजिए अब फालतू में डॉक्टर्स लिख देते हैं एंटीबायोटिक, ज़रूरत भी नहीं होती है तब भी लिख देते हैं, या मान लीजिए वो जैसे कोई ये मैं आपको बताया फार्मास्यूटिकल का कचरा है किसी हॉस्पिटल का कुछ, तो इस वो पानी जा रहा है, उससे वो और लोगों में वो जा रहा है, ठीक है। तो उन तो बैक्टीरिया क्या होगा फिर वो एंटी वो रेजिस्टेंस उसके विरुद्ध विकसित कर लेंगे, उन पे उन दवाओं का फिर कोई असर नहीं होगा, ये हो जाएगा। फिर आप वो दवा लेंगे, ठीक है, तो उसका कोई आगे असर नहीं होगा। तो ये चीज़ बढ़ रही है, तो इसके लिए ये बताया है कि कौन से कारण होते हैं। अब क्वेश्चन सिक्सटी थ्री देखते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, अन्य ग्रहों का गोलाकार होना, दूसरा विभिन्न स्थानों पर सूर्योदय और सूर्यास्त का भिन्न समय, तीसरा चंद्र ग्रहण के दौरान चंद्रमा पर पृथ्वी की छाया। उपयुक्त कथनों में से कौन सा से पृथ्वी के गोल होने का प्रमाण प्रदान करते हैं? ए केवल एक, बी केवल एक तीन, सी दो तीन, डी एक दो तीन। तो सिक्सटी थ्री का आंसर हमारा डी है। देखिए दूरबीनों के द्वारा दिए गए सभी अवलोकनों से ज्ञात होता है कि ग्रह, पिंड, सूर्य, चंद्रमा, उपग्रह, तारे किसी भी कोण से देखे जाते हैं, उनकी आकृति वृत्ताकार होती है। ये वास्तव में गोलाकार है। समरूपता के अनुसार पृथ्वी एकमात्र अपवाद नहीं हो सकती। मतलब जब हम दूसरे ग्रहों को दूरबीन से देखते हैं तो सब गोल देखते हैं, तो पृथ्वी भी गोल ही होगी ना, वो अलग तो हो नहीं सकती। समुद्र में एक जहाज के डेक से या भूमि पर किसी पर्वत की चोटी से देखने पर सुदूर या क्षितिज सदैव और सर्वत्र गोलाकार ही दिखता है। यह गोलाकार क्षितिज ऊंचाई में वृद्धि के साथ और विशाल होता जाता है और ये केवल गोलाकार पिंड पर ही देखा जा सकता है। देखिए क्या होता है ना, अगर आप बहुत ऊंचाई से देखेंगे तो आपको आप देखेंगे कि एक दूरी पर जाके आपको चीज़ें दिखती नहीं है, मतलब क्योंकि पृथ्वी गोल है, एकदम सीधी नहीं है आपको, मतलब और वो आपको दिखाई पड़ती है कि वो आगे जाके वो अगर आप बहुत ऊंचाई से देखेंगे कि वो गोलाकार आपको पता चलता है ये चीज़। विभिन्न स्थानों पर सूर्योदय सूर्यास्त भिन्न समय पर होते हैं। जैसे जैसे पृथ्वी पश्चिम से पूर्व की ओर घूमती है, पूर्व के स्थानों पर सूर्य पश्चिम की तुलना में पहले दिखाई देना प्रारंभ हो जाता है। देखिए तो पृथ्वी क्या है, पश्चिम से पूर्व घूमती है, तो पहले पूर्व के स्थानों पर सूर्य दिखता है, फिर पश्चिम के स्थानों पर। यदि पृथ्वी सपाट होती तो पूरे विश्व में सूर्योदय और सूर्यास्त एक ही समय पर होता। अगर सीधी होती तो एक ही साथ दिखता ना, एक अलग अलग टाइम जोन क्यों होते। चंद्र ग्रहण के दौरान चंद्रमा पर पृथ्वी की पड़ने वाली छाया सदैव वृत्ताकार होती है, किसी वृत्त की चाप के समान घेरा बनाती है। केवल एक गोलाकार पिंड ही ऐसी वृत्ताकार छाया बना सकता है। देखिए ग्रहण के समय अगर आप देखेंगे तो वृत्ताकार छाया दिखती है ना, तो वो इसीलिए होता है। ऑब्वियसली चांद भी आपको देखिए गोल ही तो दिखता है ना, एक बात बता रही हूँ, उसकी छाया वृत्ताकार पड़ती है। तो ये सब चीज़ें बताती हैं कि पृथ्वी जो है वो गोल है। अब क्वेश्चन सिक्सटी फोर देखते हैं। विसर्प के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ये ऐसे चैनल प्रतिरूप हैं जो प्राय किसी नदी की युवावस्था से संबंध होते हैं। दूसरा, झेलम अपनी युवावस्था में श्रीनगर के समीप विसर्प का निर्माण करती है। तो कौन सा सही है? एक दो, एक दो दोनों, ना तो एक ना तो दो।
तो सिक्सटी फोर का बी सही है, कथन एक सही नहीं है। विसर्प एक स्थल रूप ना होकर एक प्रकार का चैनल प्रारूप है, ठीक है। विस्तृत बाढ़ या डेल्टा मैदानों में नदियाँ शायद ही सीधे मार्गों से बहती होंगी। बाढ़ और डेल्टा मैदानों पर लूप जैसे चैनल प्रारूप विकसित होते हैं जिन्हें विसर्प कहा जाता है। नदियों की वृद्धावस्था से संबंधित होते हैं। देखिए जब मतलब जैसे बाढ़ का क्षेत्र है, डेल्टा का क्षेत्र है, तो नदियाँ क्या है सीधे मार्ग से प्रभावित नहीं होती, ऐसी दिखेंगी सांप की तरह, ठीक है। तो एक मतलब ऐसी जगह पे लूप जैसे चैनल प्रारूप विकसित होते हैं जिन्हें विसर्प कहा जाता है, लेकिन ये नदी की वृद्धावस्था से संबंध होते हैं, युवा अवस्था से नहीं। जैसे मैं आपको फिर भी बता देती हूँ, मतलब ऐसे ऐसे विसर्प ये होता है, ठीक है, इस तरीके से आपको दिखेंगे विसर्प के निर्माण। लेकिन ये मतलब युवावस्था में बना बनाती है नदी। विसर्प के निर्माण से निम्नलिखित कारक महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। क्या है? मंद ढाल पर बहते जल में तटों पर क्षैतिज और पार्श्विक कटाव करने की प्रवृत्ति का होना। तो क्या होता है कि अगर मंद ढाल से बह रही है नदी, ठीक है, तो वो कटाव करती है। तटों पर जलोढ़ का अनियमित और असंगठित जमाव जिससे नदी पार्श्वों पर जल के दबाव का बढ़ना, ठीक है। तट पर क्या होता है, अनियमित और असंगठित जमाव जिससे नदी पार्श्वों पर जल के दबाव का बढ़ना, ठीक है। प्रभावित जल का कोरियोलिस प्रभाव से विक्षेपण, ठीक उसी प्रकार जैसे कोरियोलिस बल से वायु प्रवाह विक्षेपित होता है, जो पृथ्वी घूमती है तो उस पर कोरियोलिस बल लगता है, उसके कारण भी ऐसा होता है। झेलम नदी विसर्प का निर्माण कश्मीर घाटी में लाखों वर्ष पूर्व मौजूद किसी प्राचीन झील द्वारा निक्षेपित तलछट के स्थानीय निम्न तट तल के कारण किया जाता है। समानता नदी अपनी प्रौढ़ावस्था में विसर्प का निर्माण करती है, किंतु कश्मीर घाटी से होकर गुजरने वाली झेलम नदी अपनी युवावस्था में ही विसर्प का निर्माण करती है। तो झेलम नदी जो है वो क्या है, युवा अवस्था में ही विसर्प का निर्माण करती है। तो दूसरा हमारा सही है। देखिए यहाँ पे एक चीज़ मैं आपको समझा देती हूँ। देखिए क्या होता है ना, वन सेकेंड, देखिए जैसे कि मान लीजिए, अगर मान लीजिए ढाल तेज है, है ना, तो नदी सीधे ऐसे बह जाएगी। लेकिन अगर सीधा है, ठीक है, मंद ढाल है, धीरे ढाल है, तो क्या है नदी फिर थोड़ा सा ऐसे ऐसे मतलब होके बहती है, क्योंकि वो एकदम उसे तेज नहीं मिलता है। बीच में उस बहुत सारा वो आता है, क्या बोलते हैं, अप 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 जो अपर्दन करती है, ठीक है, जो अवसाद साथ में वो अपने लाती है, तो वो अवसाद क्या है, सॉरी फॉर डिस्टर्बेंस, तो वो अवसाद क्या होता है, वो अपने साथ नदी अवसाद लेके आती है। तो मंद ढाल में क्या होता है कि वो अवसादों के कारण वो ऐसी मुड़ी मुड़ी सी बहती है, तो वो होता है। तो सिक्सटी फोर का हमारा बी सही है, केवल दो सही है, एक सही नहीं है। अब क्वेश्चन सिक्सटी फाइव देखते हैं। भारत और बांग्लादेश के बीच अंतर्देशीय जल पारगमन और व्यापार पर प्रोटोकॉल के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक एक किसी देश में अंतर्देशीय जलयान दूसरे देश के किसी भी जलमार्ग से पारगमन कर सकते हैं। दूसरा, यह समग्र रूप से भारतीय अंतर्देशीय जलमार्ग प्राधिकरण के अधीन है। उपयुक्त कथनों में से कौन सा सही है? एक, दो, एक, दो, दोनों, ना तो एक, ना तो एक, ना तो दो। तो आपको बताना है भारत और बांग्लादेश के बीच अंतर्देशीय जल पारगमन और व्यापार और प्रोटोकॉल के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर आपको बताना है। तो इनमें से कौन सा सही है बताइए, मैं फिर आंसर बताती हूँ।
तो 65 का हमारा बी सही है। देखिए हाल ही में ब्रह्मपुत्र नदी को गंगा नदी से भारत और बांग्लादेश के बीच अंतर्देशीय जल पारगमन और व्यापार और प्रोटोकॉल मार्ग के माध्यम से जोड़ा गया है। तो देखिए ब्रह्मपुत्र नदी जो है उसको गंगा नदी से, ठीक है, भारत और बांग्लादेश के बीच जोड़ा गया है। ये इस जहाज एम वी लाल बहादुर शास्त्री ने राष्ट्रीय जलमार्ग एक गंगा नदी पर पटना से अपनी यात्रा शुरू की और भागलपुर, मनिहारी, साहिबगंज, फरक्का, त्रिवेणी, कोलकाता, हल्दिया, हेमनगर से होते हुए भारत बांग्लादेश प्रोटोकॉल मार्ग के खुलना, नारायणगंज, सिराजगंज, चिलमारी और राष्ट्रीय जलमार्ग दो के धुबरी और जोगी घोपा होते हुए 2350 किलोमीटर की दूरी तय की। भारत और बांग्लादेश के मध्य दोनों देशों के अंतर्देशीय जलमार्ग के माध्यम से पारगमन और व्यापार पर दीर्घकालिक और समय की कसौटी पर खरा उतरने वाला प्रोटोकॉल है। इस प्रोटोकॉल पर पहली बार वर्ष 1972 में बांग्लादेश की स्वतंत्रता के तुरंत बाद हस्ताक्षर किए गए थे। अंतिम बार अंतिम बार सॉरी अंतिम बार वर्ष 2015 में पाँच वर्ष के लिए इसका नवीकरण नवीनीकरण किया गया था। इसमें विभिन्न हितधारकों को दीर्घकालिक आश्वासन देते हुए पाँच और वर्षों की अवधि हेतु इस, इसके ऑटोमेटिक नवीनीकरण का प्रावधान था। इस प्रोटोकॉल के अंदर किसी देश के अंतर्देशीय जलयान दूसरे देश के विशिष्ट जलमार्गों से पारगमन कर सकते हैं, ठीक है। तो इस प्रोटोकॉल के अंतर्गत क्या है, किसी देश के अंतर्देशीय जलमार्ग दूसरे देश के विशिष्ट जलमार्गों से पारगमन कर सकते हैं, इसलिए एक सही नहीं है। ये समग्र रूप से भारतीय अंतर्देशीय जलमार्ग प्राधिकरण के अधीन है। दूसरा कथन सही है। भारत और बांग्लादेश के बीच अंतर्देशीय जल पारगमन और व्यापार व प्रोटोकॉल पर दूसरे परिशिष्ट 2020 के तहत दोनों देशों के अंतर्देशीय जहाज निर्दिष्ट प्रोटोकॉल मार्ग में पारगमन कर सकते हैं और प्रत्येक देश के पोर्ट ऑफ कॉल पर डॉक डॉक कर सकते हैं और कार्गो को लोडिंग और अनलोडिंग के लिए अधिसूचित किया गया है। तो इसलिए 65 का वन गलत है, ठीक है। किसी भी जलमार्ग से पारगमन नहीं कर सकते, विशिष्ट जलमार्ग से ही कर सकते हैं, ठीक है। और दूसरा हमारा सही है, तो बी सही है 65 का। अब देखते हैं क्वेश्चन 66। निम्नलिखित राज्यों संघ राज्य क्षेत्रों को मैंग्रोव वनों के अंतर्गत आने वाले क्षेत्रों के अनुसार अवरोही क्रम में व्यवस्थित कीजिए। एक अंडमान निकोबार द्वीप समूह, दूसरा महाराष्ट्र, तीसरा पश्चिम बंगाल, चौथा गुजरात, ठीक है। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनना है आपको। तीन चार एक दो, तीन चार दो एक, तीन एक चार दो, चार तीन दो एक। तो आपको इसका सही अनुक्रम बताना है, तो बताइए, फिर मैं आपको बताती हूँ इसका आंसर। तो सिक्सटी सिक्स का हमारा ए सही है बताना था, मतलब मैंग्रोव का जो क्षेत्र है उसके अनुसार में क्रम में लगाना था। भारत में अंडमान और निकोबार द्वीप समूह तथा पश्चिम बंगाल के सुंदरबन में मैंग्रोव वन अत्यधिक विकसित हुए हैं, सबसे ज़्यादा यहाँ पे हैं अंडमान निकोबार द्वीप समूह और पश्चिम बंगाल में मैंग्रोव वन। इस महत्व के अन्य क्षेत्र महानदी, गोदावरी और कृष्णा डेल्टा है। India state of forest report 2021 के अनुसार राज्यों में मैंग्रोव आच्छादन निम्नलिखित है, ठीक है। आप देख सकते हैं तो आप देख सकते हैं सबसे ज़्यादा आपको दिख रहा है पश्चिम बंगाल में सबसे ज़्यादा क्षेत्र है, ठीक है, two thousand one hundred fourteen kilo वर्ग किलोमीटर पश्चिम बंगाल में आपको दिख रहा है। उसके बाद देखिए सबसे ज़्यादा फिर गुजरात में है, ठीक है, ग्यारह सौ पचहत्तर वर्ग किलोमीटर आपको दिख रहा है। उसके बाद आप देखेंगे फिर अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में है छः सौ सोलह वर्ग किलोमीटर आप देख सकते हैं, ठीक है। पहले पश्चिम बंगाल में सबसे ज़्यादा है, फिर गुजरात में, फिर अंडमान निकोबार में। उसके बाद आप देख रहे हैं आंध्र प्रदेश में फिर सबसे ज़्यादा है चार सौ पाँच वर्ग किलोमीटर। उसके बाद आपको दिख रहा है महाराष्ट्र में है तीन सौ चौबीस वर्ग किलोमीटर, उड़ीसा में two hundred fifty nine वर्ग किलोमीटर, ठीक है। तो अलग अलग है, सबसे ज़्यादा आप याद रखिए पश्चिम बंगाल में है, फिर गुजरात में है मैंग्रोव का क्षेत्र, उसके बाद हमारा अंडमान निकोबार द्वीप समूह है, फिर आंध्र प्रदेश में है। तो इसमें भी आपको दिया हुआ है, आप चाहें तो देख सकते हैं पॉज करके। और फिर हम आगे देखते हैं क्वेश्चन। तो ठीक है, सिक्सटी सिक्स का हमारा ए सही है, सबसे ज़्यादा पश्चिम बंगाल हुआ, तीसरा, फिर चौथा गुजरात, फिर पहला अंडमान निकोबार द्वीप समूह, फिर दूसरा महाराष्ट्र। अब क्वेश्चन सिक्सटी सेवन देखते हैं। हाल ही में वन गुर्जर खनाबदोश जनजाति सुर्खियों में रही है, ये मूल निवासी है ए छत्तीसगढ़ के, बी उत्तराखंड के, सी राजस्थान के, डी मध्य प्रदेश के। कहाँ के हैं ये? तो सिक्सटी सेवन का हमारा बी सही है। देखिए हाल ही में वन्य जीव संरक्षण संशोधन विधेयक दो हज़ार इक्कीस के वन गुर्जरों पर प्रभाव से संबंध में चिंता व्यक्त की गई है। वन गुर्जर उत्तराखंड हिमालय का एक खनाबदोश चरवाहा समुदाय है। तो जो वन गुर्जर है वो उत्तराखंड का याद रखिए, उत्तराखंड हिमालय का एक खनाबदोश क्या है, चरवाहा समुदाय है जो चराता है पशुओं को, ठीक है। ये अपनी चरवाहा संबंधी आजीविका की खोज में उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश और हिमाचल प्रदेश के वनों में मौसमी प्रवास करते हैं। तो क्या होता है कि मतलब पशु के चारे के लिए एक जगह से दूसरी जगह प्रवास करते हैं। वन गुर्जरों को उत्तरकाशी जिले के गोविंद पशु विहार राष्ट्रीय उद्यान के भीतर स्थित बुग्याल हिमालयी अल्पाइन घास के मैदान में अपने ग्रीष्मकालीन घरों में प्रवास करने हेतु काफिला कारवा ले जाने का अधिकार प्राप्त है। वन गुर्जर और उनकी भैंसों का चक्रीय चारण तटबंधों के माध्यम से जल स्रोतों को बनाए रखने, आक्रामक प्रजातियों को हटाने, बीज प्रसार में सुविधा प्रदान करने, चारण क्षेत्र और मार्गों को पुनः उपजाऊ बनाने में सहायता करता है। तो देखिए कई सारे ये इन जैसे ये लोग चरते हैं तो इनसे कई सारी चीज़ें होती हैं, जैसे आक्रामक प्रजातियाँ हटती है, ये सब काम होते हैं, ठीक है। मार्ग पुनः उपजाऊ बनते हैं। हाँ, साथ ही अन्य यह अन्य प्रजातियों के लिए पारिस्थितिकी तंत्र का संरक्षण करने के लिए वनों के भीतर अग्नि रेखाओं, फायर लाइन्स का निर्माण करने में भी सहायता प्रदान करते हैं। वास्तव में वन गुर्जरों की गतिविधियाँ जैसे ही पत्तियों को काटना आदि शाकाहारी जीवों की जीविका को सक्षम बनाती है। ये कटे हुए वृक्षों की स्वस्थतम वृद्धि और घनत्व को भी बढ़ाता है। तो सिक्सटी सेवन का हमारा बी सही है कि वन गुर्जर खनाबदोश जनजाति उत्तराखंड में है। अब क्वेश्चन सिक्सटी एट देखते हैं। महाद्वीपीय शेल्फ के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, ये प्रमुख मत्स्य स्थल है। दूसरा, इनमें तेल और गैस तथा खनिज जैसे मूल्यवान संसाधन पाए जाते हैं। तीसरा, महाद्वीपीय शेल्फों के तल पर घट पाए जाते हैं। इनमें से कौन से सही है? केवल एक दो, केवल दो तीन, एक दो तीन या एक तीन। तो सिक्सटी एट का हमारा ए सही है। देखिए महाद्वीपीय शेल्फ एक महाद्वीप का क्रमिक ढाल और अपेक्षाकृत समतल विस्तार होता है। शेल्फ क्या होता है? उसका एक जो क्रमिक जैसे ढाल दिखेगा आपको, फिर जो समुद्र के नीचे महाद्वीपीय शेल्फ एक महाद्वीप का क्रमिक ढाल और अपेक्षाकृत समतल विस्तार होता है, ठीक है।
देखिए ये जो चीज़ है ना वो मैंने आपको अभी ज्योग्राफी फॉर द डिस्टर्बेंस, पता नहीं कितना डिस्टर्बेंस आता है, तो अब आ, मैं आपको समझाना चाहती हूँ कि ये जो चीज़ है मैंने अभी आपको ज्योग्राफी में पढ़ाई थी। आ, मैं ये खोल रही थी मार्क करने वाला और वीडियो ही बंद हो गया। तो मैं आपको अभी ज्योग्राफी में पढ़ाया हुआ है। देखिए क्या होता है, मान लीजिए ये हमारा समुद्र है, ठीक है, समुद्र है, ठीक है। अब कहीं पर तो जो ज़मीन ऐसे जाती है, ठीक है, पहले यहाँ पे आपको ज़मीन दिखेगी, ठीक है, ये आपका मान लीजिए बीच है, ठीक है, ये वाला पार्ट बीच है आपका, ये इधर वाला। तो जैसे कि आप ये एक ढाल देख रहे हैं, ठीक है, इसको बोलेंगे कॉन्टिनेंटल शेल्फ, महाद्वीपीय शेल्फ बोलते हैं। इसके बाद जो होता है एकदम तेज़ी से गहराई इधर पे बढ़ती है, तो इसको कॉन्टिनेंटल स्लोप, महाद्वीपीय ढाल बोलते हैं। बात समझ में आई? ठीक है, ऐसा होता है। ये होता है कॉन्टिनेंटल शेल्फ, फिर नीचे का जो ये आपको पार्ट दिख रहा है कॉन्टिनेंटल स्लोप, महाद्वीपीय ढाल होता है, जो फिर तेज़ी से बढ़ता है। तो महाद्वीपीय शेल्फ एक महाद्वीप का क्रमिक ढाल और अपेक्षाकृत समतल विस्तार होता है जो महासागरों द्वारा आच्छादित होता है। ठीक है, समझ में आ गया आपको। ये शेल्फ समुद्र की ओर अत्यंत तीव्र ढाल पर समाप्त होता है, जिसे शेल्फ अवकाश कहा जाता है। तो इसके बाद क्या होगा, फिर तीव्र ढाल स्टार्ट हो जाएगा, तो इसको शेल्फ अवकाश कहते हैं। शेल्फ अवकाश वह सीमा होती है जो शेल्फ को महाद्वीपीय ढाल से पृथक करती है। जो क्या है, कॉन्टिनेंटल शेल्फ को कॉन्टिनेंटल स्लोप से यानी महाद्वीपीय मग्न तट को महाद्वीपीय ढाल से अलग करती है। महाद्वीपीय शेल्फ में तेल, गैस और खनिजों जैसे मूल्यवान मूल्यवान संसाधन पाए जाते हैं। जो शेल्फ होता है उसमें तेल, गैस, खनिज मिलते हैं हमें। तेल और गैस कार्बनिक पदार्थों से बने होते हैं जो महाद्वीपीय शेल्फ पर संचित होते हैं। समय के साथ साथ कार्बनिक पदार्थ दब जाते हैं, ऊष्मा और दाब द्वारा तेल और गैस में परिवर्तित हो जाते हैं। तो क्या होता है ना कि आ, क्या होता है कि समय के साथ जो भी कार्बनिक पदार्थ होता है वो अंदर दब जाता है और जो उस पर हीट और प्रेशर पड़ता है तो तेल और गैस में चेंज हो जाते हैं। महाद्वीपीय शेल्फों व महाद्वीपीय नितल पर रहने वाले समुद्री जीवों का व्यापक संकेंद्रण पाया जाता है। ये प्रमुख मत्स्य स्थल है। ठीक है, तो क्या है आ, मतलब आ, बहुत सारे यहाँ पे आपको समुद्री जीव, क्योंकि यहाँ पे सनलाइट आती थोड़ी आती है, ज़्यादा गहराई पे नहीं आती, तो आपको बहुत सारे समुद्री जीव यहाँ मिल जाएंगे। तो ये प्रमुख मत्स्य क्षेत्र भी होता है। गर्त ट्रेंच महासागरों का सबसे गहरे भाग होते हैं, ठीक है, ट्रेंच जैसे मरियाना ट्रेंच। गर्त अपेक्षाकृत खड़े किनारे वाले संकरी घाटियाँ होती हैं, बहुत मतलब समझ लीजिए बहुत गहरे पार्ट। ये आसपास के साग महासागरीय तल से लगभग तीन से पाँच किलोमीटर गहरी होती हैं। ये महाद्वीपीय ढालों के आधार पर द्वीप वृत्तखंडों के साथ साथ पाए जाते हैं और सक्रिय ज्वालामुखी और भीषण भूकंपों से संबंधित होते हैं। तो इसलिए सिक्सटी एट का तीसरा सही नहीं है। देखिए महाद्वीपीय शेल्फों के तल पर गर्त पाए जाते हैं। गर्त शेल्फ तो स्टार्टिंग होती है ना, उधर नहीं पाए जाते। जो गर्त होते हैं वो काफ़ी नीचे जो एबिसल प्लेन मतलब मैदान सा जब हो जाता है उसमें बहुत नीचे गहरी घाटियों से होते हैं, ठीक है। तो इसीलिए तीसरा गलत है, पहला दूसरा सही है। फिर से एक बार बता देती हूँ मैं। मान लीजिए ये हमारा समुद्र है तो ये हमारा शेल्फ हो गया, जो फिर इसके बाद जो आएगा वो ढाल तेज हो जाएगा, कॉन्टिनेंटल स्लोप ढाल, ठीक है। फिर मान लीजिए ये प्लेन है, ऐसा एक सी ज़मीन तो होती नहीं, फिर जो नीचे से गहरी घाटियाँ होंगी, ठीक है। फिर पता चले बहुत बड़ा ऐसे पर्वत होगा तो आप बोलेंगे ये आइलैंड है, इस तरीके से चीज़ें होती हैं। अब देखते हैं क्वेश्चन सिक्सटी नाइन।
स्त्री मनोरक्षा परियोजना के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। इसका शुभारंभ नीति आयोग और केंद्रीय महिला और बाल विकास मंत्रालय द्वारा किया गया है। दूसरा, इसका लक्ष्य भारत में वन स्टॉप केंद्रों के पदाधिकारियों को मानसिक स्वास्थ्य प्रशिक्षण प्रदान करना है। इनमें से कौन से सही है? केवल एक, केवल दो, एक और दो, दोनों, ना तो एक ना तो दो। सिक्सटी नाइन का बी सही है। हाल ही में महिला दिवस समारोह के दौरान स्त्री मनोरक्षा परियोजना का शुभारंभ किया गया। इसका शुभारंभ राष्ट्रीय मानसिक स्वास्थ्य और तंत्रिका विज्ञान संस्था और केंद्रीय महिला और बाल विकास मंत्री द्वारा किया गया। तो उसमें नीति आयोग दिया था, वो गलत था, ठीक है। जो ये हमारा है राष्ट्रीय मानसिक स्वास्थ्य और तंत्रिका विज्ञान संस्थान और केंद्र जो हमारा महिला और बाल विकास मंत्रा मंत्री द्वारा इसका शुभारंभ किया गया। इस परियोजना का लक्ष्य भारत में छः हज़ार वन स्टॉप केंद्रों के पदाधिकारियों को मानसिक स्वास्थ्य प्रशिक्षण प्रदान करना है, ठीक है। तो महिलाओं के लिए खोजा जाता है वन स्टॉप सेंटर, उसमें जो आ, लोग काम करते हैं उनको मतलब मानसिक स्वास्थ्य प्रशिक्षण देना ताकि वो उस तरह महिलाओं को आ, मतलब मानसिक तौर पर भी उनकी आ, मानसिक स्वास्थ्य उनका ठीक कर सके, इस तरीके से उनकी हेल्प कर सके। तो इसलिए हमारा बी सही है। तो सिक्सटी नाइन का हमारा ए गलत है, दूसरा सही है, तो बी सही है। सेवेंटी देखते हैं। दून, डून्स या डून्स संरचना हिमालय के किस भाग की विशेषता है? ए दार्जिलिंग और सिक्किम हिमालय, बी अरुणाचल हिमालय, सी पूर्वी पहाड़ियों पर्वत, डी हिमाचल और उत्तरांचल हिमालय। तो देखिए सेवेंटी का हमारा डी सही है, हिमाचल और उत्तरांचल हिमालय, ठीक है। यह भाग पश्चिम में रावी नदी और पूर्व में काली नदी घाघरा की सहायक नदी के बीच स्थित है। जो हिमालय उत्तरा उत्तराखंड उत्तराखंड हिमालय है वो क्या है? रावी नदी और जो काली नदी है उसके बीच का भाग है, ठीक है। आ, काली नदी घाघरा की सहायक नदी के बीच स्थित है। ये भारत के दो प्रमुख नदी तंत्रों अर्थात सिंधु और गंगा द्वारा अववाहित है। हिमालय की सभी तीन मुख्य श्रृंखलाएं बृहद हिमालय, लघु हिमालय, जिन्हें स्थानीय रूप से हिमाचल प्रदेश में धौलाधार और उत्तराखंड में नगतीभा कहा जाता है, उत्तर दक्षिण दिशा में विस्तृत शिवालिक श्रेणी इस हिमालय खंड में स्थित है। ये सब इसमें है। भू आकृति विज्ञान की दृष्टि से इस क्षेत्र को दो महत्वपूर्ण स्थलाकृतियों शिवालिक और दून है। तो इसमें कुछ स्थलाकृतियाँ हैं जैसे कि शिवालिक और दून। दून अनुदैर्ध्य घाटियाँ जिसे आप सुनते हैं देहरादून, ठीक है, ये एक अनुदैर्ध्य घाटियाँ हैं। इस क्षेत्र में स्थित कुछ महत्वपूर्ण दून में चंडीगढ़ कालका का दून, नालागढ़ दून, देहरादून, हरिके दून, कोट दून आदि शामिल है। इसमें देहरादून सभी दूनों में सबसे बड़ी घाटी है जिसकी लंबाई लगभग पैंतीस से पैंतालीस किलोमीटर और चौड़ाई बाईस से पच्चीस किलोमीटर है। तो सेवेंटी का हमारा डी सही है कि हिमाचल उत्तरांचल हिमालय में दून संरचनाएं हमें मिलती हैं। बाकी क्वेश्चन हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। Thank you.